हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो class 9th का अगला weekly test 25 november को है और उस दिन मैथ का टेस्ट होगा। तो इस वीडियो में हम लोग 25 november 2023 का weekly test class 9th math very very important question देखने वाले हैं। जो भी Question यहाँ पर मैं बताऊंगा सभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छी तरीके से सभी Question को आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा और टेस्ट से पहले और एक सेट मैं आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा, उसे देखना ना भूलिएगा। दोनों वीडियो आप देख लीजिएगा तो 40 आउट ऑफ 40 मार्क्स आराम से आ जाएगा, एक नंबर भी आपका नहीं कटने वाला है। इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों के लिए मैं फाइनल एग्जाम के लिए भी very very important question upload करूंगा, weekly test का भी Question अपलोड करता हूँ। तो चलिए बिना देर के हम लोग Question की ओर बढ़ते हैं। आप लोगों को पता होगा कि 10 ऑब्जेक्टिव Question आता है और 6 सब्जेक्टिव Question आता है। यहाँ पर मैंने सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों Question को मिक्स कर दिया है, ठीक है। ये जो Question आप देख रहे हैं पहला नंबर या नीचे आप देखिएगा दूसरा तीसरा, ये ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है, सब्जेक्टिव में भी आ सकता है, इसलिए अच्छी तरीके से सभी Question को आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो चलिए बिना देर किए पहला Question देखते हैं। देखिए, यदि किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल 120 सेंटीमीटर स्क्वायर एवं आधार 12 सेंटीमीटर हो तो उसका तदनुरूपी शीर्ष लंब कितना होगा, यानी कि उसका लंब बताना है। क्षेत्रफल दिया गया है, आधार दिया गया है, लंब बताना है। त्रिभुज का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, आसानी से निकल जाएगा। यहाँ पर समकोण त्रिभुज है, देखिए ये समकोण त्रिभुज इस तरीके से रहता है। यहाँ पर इसका लंब है, लंब हम लोगों को निकालना है। आधार 12 सेंटीमीटर दिया गया है और इसका क्षेत्रफल देखिए, क्षेत्रफल कितना है 120 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। तो फॉर्मूला लिखेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो गुनी आधार, आधार यानी कि बेस ऊंचाई यानी कि एच, ठीक है, आधार गुनी ऊंचाई बराबर एक बटे दो गुना आधार ऑलरेडी 12 सेंटीमीटर दिया गया है, ऊंचाई हम लोगों को निकालना है, ऊंचाई यानी कि लंब, ठीक है, ये वाला लंब यही ऊंचाई है, निकालना है। और क्षेत्रफल 120 दिया गया है। अब काट देंगे इसको हम लोग, चलिए काट देते हैं, दो एका दो, दो छक बारह, फिर से कटेगा ये, तो चलिए मैं यहाँ पर काट देता हूँ, छः का छः, छः दूना बारह और एक जीरो, यानी कि एच बराबर 20, यानी कि लंब बराबर 20 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही, सॉरी ऑप्शन नंबर दूसरा है, ठीक है, पहला दूसरा, ऑप्शन नंबर दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। एक यहाँ पर 20 सेंटीमीटर आ जाएगा आंसर, ठीक है, 20 सेंटीमीटर लंब आ जाएगा, ऑप्शन नंबर दूसरा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर। सेकंड नंबर देखिए, सेकंड नंबर का Question है, एक त्रिभुज एवं एक समांतर चतुर्भुज एक ही आधार पर तथा समांतर तथा समान समांतर रेखाओं के बीच स्थित है। एक त्रिभुज और एक चतुर्भुज एक ही आधार पर तथा समान समांतर रेखाओं के बीच स्थित है, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम लोग एक समांतर रेखा बनाते हैं, ठीक है, दो समांतर रेखा है, इसी के बीच यहाँ पर एक त्रिभुज, इस तरीके से एक त्रिभुज भी स्थित है, एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज। चलिए मैं समांतर चतुर्भुज को ब्लू से बना दूं, ये देखिए आधार सेम होगा, आधार सेम होगा, और ये एक समांतर चतुर्भुज इस तरीके से बन गया समांतर चतुर्भुज। तो दोनों का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा? तो देखिए क्षेत्रफल का अनुपात यहाँ पर जो चतुर्भुज है उसका जितना भी क्षेत्रफल है उसका आधा हो जाएगा त्रिभुज का क्षेत्रफल। इसको आप लोगों को याद रखना है। पहले किसका पूछा है? पहले त्रिभुज का, तो त्रिभुज आधा हो जाएगा, चतुर्भुज का डबल हो जाएगा। यहाँ पर मानकर चलिए छः सेंटीमीटर स्क्वायर है त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो 12 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए त्रिभुज का पहले यानी कि एक बट एक अनुपात दो, एक अनुपात दो इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला एक अनुपात दो इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला Question देखते हैं हम लोग, तीन नंबर। यदि किसी त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज एक ही आधार एवं एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित है, सेम दो नंबर के जैसे Question है, रिपीट हो गया Question, it's okay. चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, एक अनुपात दो, त्रिभुज का जितना भी क्षेत्रफल है उसका डबल हो जाएगा चतुर्भुज का क्षेत्रफल। अगला देखिए चार नंबर, एबीसी और बीडीई दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार है कि डी भुजा बीसी का मध्य बिंदु है, डी भुजा बीसी का मध्य बिंदु है, त्रिभुज एबीसी और बीडीई के क्षेत्रफलों का अनुपात बताना है। सबसे पहले हम लोग दो त्रिभुज बना लेते हैं, यहाँ पर दो त्रिभुज, पहले ABC, A B C, A B C और डी भुजा बीसी का मध्य बिंदु है, यहाँ पर कोई मध्य बिंदु है जिसका नाम हम लोग डी रखेंगे, यहाँ पर डी ऑलरेडी दिया गया है डी, और कोई एक शीर्ष हम लोग ई बना देते हैं बाहर कहीं पर, दोनों क्या है सम बाहु त्रिभुज है, इस तरीके से समबाहु त्रिभुज है, यहाँ पर हम लोग ई बना देते हैं, ये एक त्रिभुज है। देखिए एक ब्लू वाला एक रेड वाला, दो त्रिभुज दिख रहा है आप लोगों को, दोनों त्रिभुज का अनुपात बताना है, दोनों क्या है, दोनों समबाहु त्रिभुज है, और समबाहु त्रिभुज क्या होता है, समरूप होता है, तो समरूप त्रिभुजों का क्षेत्रफल का अनुपात का जो फॉर्मूला है उसे बना लेंगे, इजीली बन जाएगा ये, ठीक है, इजीली बन जाएगा ये। तो चलिए इसको हम लोग बनाते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखेंगे एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी, बटे एरिया ऑफ त्रिभुज बी डी ई बराबर बराबर क्या होता है, इसका जो भुजा होता है उसका वर्ग का अनुपात बराबर हो जाता है। भुजा ए बी सी का भुजा हम लोग बी सी ले लेते हैं, बी सी का स्क्वायर बटे यहाँ पर छोटा वाला जो त्रिभुज है उसका कोई भुजा, सभी भुजा तो बराबर है, बी डी ले लेते हैं, बी डी का स्क्वायर। तो यहाँ पर हम लोग इसको लिखेंगे बी सी को टू बी डी लिख सकते हैं बटे बी डी का स्क्वायर, यहाँ भी स्क्वायर रहेगा। देखिए B C, B C D मध्य बिंदु है, यानी कि ये वाला भुजा और ये वाला भुजा दोनों भुजा बराबर हो जाएगा और दोनों आपस में बराबर हो जाएगा, इसलिए हम लोग टू बी डी लिख सकते हैं बी सी को, पूरा का पूरा बी सी को दो बार बी डी जोड़ेंगे तो बी सी आ जाएगा। अब इसको सोल्व करते हैं हम लोग, देखिए सोल्व करेंगे, B D B D cut जाएगा, यहाँ पर दो का स्क्वायर करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, बट्टे यहाँ पर देखिए एक है, एक का स्क्वायर करेंगे तो एक हो जाएगा, चार अनुपात एक, इसका सही आंसर हो जाएगा चार अनुपात एक, चार अनुपात एक, चार अनुपात एक, यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, चार अनुपात एक। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर। पांच नंबर, पांच नंबर देखिए, यदि पांच नंबर देखिए, यदि किसी त्रिभुज के आधार तथा ऊंचाई को आधा कर दिया जाए तो पहले त्रिभुज और नए त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा। सोल्व करके देखते हैं दो त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, पहला त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है, एक बटे दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई, इसका अनुपात निकालना है, इसलिए हम लोग बटे लगा देंगे, बीच में बटे लगा देंगे, फिर इसको सोल्व करते हैं, एक बटे दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई, लेकिन सेकेंड बार जो दूसरा छोटा त्रिभुज है उसका क्या किया गया है, आधार और ऊंचाई को आधा किया गया है, आधा यहाँ पर देखिए आधा किया गया है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे आधार बटे दो गुनी ऊंचाई बटे दो, आधा आधा कर देंगे। अब इसको सोल्व करते हैं, देखिए क्या हो जाएगा, कोशिश कीजिएगा समझने का, एक बटे दो एक बटे दो कट जाएगा, बी और बी कट जाएगा, एच और एच कट जाएगा, हमारे पास क्या आ जाएगा, ऊपर कुछ नहीं, ऊपर क्या है, ऊपर एक है और नीचे देखिए ये तो कट चुका है, एक बटे दो एक बटे दो है, यानी कि गुना कर देंगे तो एक एक का एक हो जाएगा, नीचे दो दूना चार हो जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे, एक गुना चार बटे एक बराबर चार बटे एक, तो अनुपात निकालेंगे इसको तो हमारे पास आ जाएगा चार अनुपात एक, चार अनुपात एक हो जाएगा, चार अनुपात एक, चार अनुपात एक, ऑप्शन नंबर चौथा बिल्कुल सही हो जाएगा, चार अनुपात एक। तो चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर की और सिक्स नंबर का Question देखिए, किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल एक भुजा और तदनुरूपी शीर्ष लंब के गुणनफल का क्या होता है? आधा होता है, तीन गुना होता है या दो गुना होता है, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, पहला ऑप्शन दो गुना, दूसरा तिगुना, तीसरा आधा, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए ट्रिकी Question है, आप लोगों से पूछा गया, इसको बस क्षेत्रफल पूछा गया है, ठीक है, इनडायरेक्टली क्षेत्रफल पूछा गया है। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? एक बटे दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई, यही होता है आधार गुनी ऊंचाई। तो क्षेत्रफल निकालने के लिए हम लोग आधार और ऊंचाई को किससे गुना करते हैं? एक बटे दो से, यानी कि आधा से गुना करते हैं। तो आधा, ऑप्शन नंबर तीसरा आधा इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, आधा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सात नंबर, एक ही आधार तथा एक ही समांतर रेखाओं के मध्य बने त्रिभुज क्षेत्रफल में क्या होते हैं? एक ही आधार मानकर चलिए, ये एक समांतर रेखा है, रेखाएं हैं, ठीक है, एक ही आधार एक त्रिभुज में बना दूं, यहाँ पर ये एक त्रिभुज है इस तरीके से, और एक त्रिभुज में बना दूं, आधार सेम रहेगा इस तरीके से, तो क्या दोनों का क्षेत्रफल बराबर होगा, दो गुना होगा, आधा होगा, क्या होगा? दोनों का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा, ठीक है। चाहे आप इस तरीके से भी बनाइए, एक समांतर चतुर्भुज है, ये एक त्रिभुज इस तरीके से है, और एक त्रिभुज में बना दूं कुछ इस तरीके से, आधार बराबर होना चाहिए, इस तरीके से एक त्रिभुज बना दूं, दोनों का क्षेत्रफल बराबर ही होगा, रेड वाला, यहाँ पर ब्लैक वाला और ब्लू वाला, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर ही होगा, क्योंकि सेम आधार है और समांतर, दोनों सेम समांतर रेखाओं के बीच में है, इसीलिए। चलिए इसको आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आठ नंबर की ओर। देखिए, अच्छा आठ नंबर नहीं है, नौ नंबर है। नौ नंबर का भी Question रिपीट हो गया, it's okay, ये Question सॉल्व कर चुके हैं हम लोग, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा बीस सेंटीमीटर। फिर देखिए नेक्स्ट दस नंबर, ए बी सी में, ए बी सी में त्रिभुज ए बी सी में डी बी सी का मध्य बिंदु है, डी जो है बी सी का मध्य बिंदु है, डी बी सी का मध्य बिंदु है, बी सी का मध्य बिंदु डी है। आगे देखिए, तथा ई ए डी का, ई जो है वो ए डी का मध्य बिंदु है, तो area of B E D, B E D, B E D, ये वाला त्रिभुज जो मैं रेड कलर से कलर कर रहा हूँ, ये वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लोगों को बताना है क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से एक त्रिभुज पहले से था और यहाँ पर ये मध्य बिंदु है तो ये क्या हो जाएगा, माध्यिका हो जाएगा। यहाँ पर ये माध्यिका हो जाएगा और माध्यिका त्रिभुजों, एक त्रिभुज को दो बराबर क्षेत्रफल में विभाजित करती है। ये माध्यिका यहाँ पर बना दिए तो एक त्रिभुज ये हो गया, दूसरा त्रिभुज ये हो गया, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर है। अब देखिए फिर से यहाँ पर अगर इसको मैं मिटा दूं पूरा तो देखिए यहाँ पर फिर से बी ई एक माध्यिका है त्रिभुज ए डी बी का, ठीक है, माध्यिका है। तो ये वाला त्रिभुज और नीचे वाला त्रिभुज, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। पहले दो भाग किए, उसके बाद फिर से और दो भाग में कर दिए, तो ये वाला जो त्रिभुज है ये क्या हो जाएगा, ये वाला त्रिभुज एक चौथाई भाग हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी का, एक चौथाई एक चौथाई, ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, one by four area of त्रिभुज ए बी सी। चलिए अगला Question बढ़ते हैं, दस नंबर हो गया, ग्यारह नंबर देखिए, त्रिभुज ए बी सी में ई ए डी का मध्य बिंदु है, ई ई ए डी का मध्य बिंदु है, तो area B E C, B E C इसका मध्य बिंदु बताना है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग पिछला Question में बस इसको देखे थे तो ये क्या था, एक बटे चार भाग था, यहाँ पर दो भाग को पूछा जा रहा है। सिंपल सी बात है, एक दो तीन चार, चार टुकड़ा में विभाजित किए हैं, दो टुकड़ा का बात हो रहा है तो दो बटे चार यानी कि एक बटे दो, इसको काटेंगे तो एक एक एक, एक दूना दो, एक बटे दो भाग, एक बटे दो भाग हो जाएगा, ठीक है, एक बटे दो भाग, एक बटे दो भाग हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी का, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर देखिए नेक्स्ट अगला बारह नंबर, बारह नंबर का Question है, डी ई और एफ, डी ई और एफ क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं बी सी, सी और ए बी के मध्य बिंदु हैं, तो त्रिभुज डी ई एफ बराबर Question मार्क, ये सभी क्या है, मध्य बिंदु हैं, डी ई एफ मध्य बिंदु है। टोटल कितना भाग यहाँ पर बट गया है, एक दो तीन चार, चार भागों में इसको बांटा गया है। कितना भाग का पूछा जा रहा है, एक भाग का पूछा जा रहा है, तो ये हो जाएगा एक बट्टे चार भाग, एक बट्टे चार भाग, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, one by four area of त्रिभुज ए बी सी, ये चौथा भाग है, चौथा भाग है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अगला Question की ओर, तेरह नंबर, तेरह नंबर का Question देखिए, त्रिभुज ए बी सी की माध्यिकाएं बिंदु जी पर प्रतिच्छेद करती है तो एरिया ऑफ ए जी बी क्या होगा। चलिए हम लोग बनाते हैं, सबसे पहले एक त्रिभुज बनाया जाए, इस तरीके से एक त्रिभुज है और इसका माध्यिका बनाते हैं हम लोग, ठीक है। एक माध्यिका ये हो गया, यहाँ पर मध्य बिंदु है ए बी सी, और एक माध्यिका इधर है, और एक माध्यिका हम लोग यहाँ से यहाँ बना देते हैं, और ये जो मिल रहा है बिंदु ये क्या है, जी है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है A G B, A G B, A G B, इसका क्षेत्रफल पूछा जा रहा है हम लोगों से। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से कितना त्रिभुज बन रहा है, यहाँ तीन त्रिभुज बन रहा है। एक ब्लू कलर से आपने देखा, एक देखिए ब्लैक कलर से ये वाला, ये एक ब्लैक कलर, एक फिर एक नीचे, तीन भाग में बट गया है, बराबर भाग में बट गया है। एक भाग को पूछा जा रहा है तो यहाँ पर एक बटे तीन भाग हो जाएगा, ठीक है, एक बटे तीन भाग, एक बटे तीन भाग, one by three area of त्रिभुज A B C, option number दूसरा सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला चौदह नंबर, चौदह नंबर का Question है, एक त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं के मध्य बिंदु किसी भी एक शीर्ष को चौथे बिंदु लेकर एक समांतर चतुर्भुज बनाते हैं जिसका क्षेत्रफल बराबर है। तो चलिए यहाँ पर भी हम लोग इसको बनाते हैं। इस तरीके से एक त्रिभुज है और इसका मध्य बिंदु यहाँ पर है, यहाँ पर है और यहाँ पर है, ठीक है। और मध्य बिंदु को लेते हुए मध्य बिंदु को मिला देते हैं और त्रिभुज का एक कोई भी शीर्ष, कोई भी एक शीर्ष, ये वाला शीर्ष को ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक त्रिभुज है, ब्लू कलर रेड कलर है एक चतुर्भुज, तो दोनों का क्षेत्रफल का यहाँ पर अनुपात पूछा जा रहा है, ठीक है, क्षेत्रफल पूछा जा रहा है। यहाँ पर बेसिकली पूछा गया समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल त्रिभुज के कंपेयर करना है, त्रिभुज से कंपेयर करना है, कितना होगा, त्रिभुज का आधा हो जाएगा चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है। त्रिभुज का जितना भी क्षेत्रफल है, मानकर चलिए 60 सेंटीमीटर स्क्वायर त्रिभुज का क्षेत्रफल है, तो चतुर्भुज का हो जाएगा 30 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर चतुर्भुज का आधा हो जाएगा, चतुर्भुज का आधा, आधा यानी कि एक बट्टे दो, एक बट्टे दो ऑफ त्रिभुज ए बी सी। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 15 नंबर, त्रिभुज की एक माध्यिका विभाजित करती है, त्रिभुज की एक माध्यिका विभाजित करती है, एक माध्यिका विभाजित करती है। पहला ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है यहाँ पर बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुजों में, दूसरा है दो सर्वांगसम त्रिभुजों में, तीसरा है दो समद्विबाहु त्रिभुजों में, फिर देखिए चौथा है दो समकोण त्रिभुजों में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, दो बराबर क्षेत्रफल वाले त्रिभुजों में। ये मैंने आप लोगों को बता दिया था पहले ही कि ये एक त्रिभुज है, एक कोई भी शीर्ष है, शीर्ष से के सामने वाला जो भुज है उसका मध्य बिंदु से शीर्ष को मिला देंगे तो इसको माध्यिका कहते हैं। दो बराबर क्षेत्रफल में विभाजित कर देता है, ठीक है। पहला ये, दूसरा ये, दोनों का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर तो कंप्लीट हो गया। हम लोग एक ऑब्जेक्टिव तो हो गया हमारा, और ये सब जो Question ऊपर मैंने दिया है पंद्रह नंबर छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्टिव में भी पूछा जा सकता है। एक हम लोग एक्स्ट्रा सब्जेक्टिव Question देख लेते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिद्ध करें कि किसी चतुर्भुज की माध्यिका उसे समान क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में बांटती है। जो पंद्रह नंबर का Question था उसी को यहाँ पर सिद्ध करना है। तो चलिए बहुत ही ईजी है, अच्छी तरीके से देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। एक त्रिभुज है ए बी सी, यहाँ पर देखिए ए बी सी और इसका माध्यिका है ए डी, ए डी। तो यहाँ पर दो त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज ये वाला बन रहा है, दूसरा त्रिभुज ये वाला बन रहा है। दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर करना है तो फॉर्मूला लिखेंगे एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, आसानी से सिद्ध हो जाएगा। बस कुछ कुछ रचना करना है, जिससे यहाँ पर लंब डालेंगे। पहले हम लोग ए एम लंब डालेंगे बी सी पर, ठीक है, बी सी पर लंब डालेंगे और दोनों त्रिभुज को लेंगे हम लोग। पहले त्रिभुज ए बी डी को लेंगे, फिर ए सी डी को लेंगे। चलिए आपको इस तरीके से लिखना है। माना यहाँ पर देखिए, माना ए बी सी एक त्रिभुज है, ए डी उसकी माध्यिका है। सिद्ध क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये रेड वाला त्रिभुज और ये जो है ब्लू वाला त्रिभुज, ये दो त्रिभुज है, दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर करना है। एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी डी बराबर एरिया ऑफ त्रिभुज ए सी डी। रचना करेंगे, ए से ए एम लंब खींचेंगे। देखिए ए एम लंब खींचे हम लोग कहाँ पर, बी सी पर। प्रमाण देंगे, पहले ए बी डी को लिखेंगे। एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी डी फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एक बटे दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई। तो चलिए मैं इसे साफ कर दूं, ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा आप लोगों को। देखिए यहाँ पर बी डी, बी डी, ये वाला बी डी इसका आधार हो गया, ऊंचाई क्या हो जाएगा ए एम, आधार गुनी ऊंचाई, कोई दिक्कत नहीं है। इसको समीकरण एक मान लेते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट अगला ये वाला त्रिभुज लेंगे ए सी डी, ए सी डी एक बटे दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई, आधार यही है B sorry D C, D C, D C ये वाला आधार और ऊंचाई यही रह जाएगा ए एम, ए एम हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर थोड़ा सा गौर कीजिए कि डी मध्य बिंदु है तो बी डी बराबर डी सी हो जाएगा। तो यहाँ पर डी सी के जगह में हम लोग बी डी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि डी मध्य बिंदु है, दोनों बराबर हो जाएगा। अब इसको एक बट्टे दो गुनी डी सी के जगह में बी डी लिख देंगे, ए एम के नीचे ए एम लिख देंगे, इसको समीकरण दो मान लेंगे। अब गौर कीजिए, ये वाला और ये वाला दोनों तो बराबर है, ठीक है, समीकरण एक और दो दोनों बराबर है और दोनों किसका क्षेत्रफल है, ये दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल है। तो इस तरीके से समीकरण पहला और समीकरण दूसरा से त्रिभुज ए बी डी बराबर एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी डी बराबर एरिया ऑफ त्रिभुज ए सी डी हो जाएगा। तो इसे आप नोट कर लीजिए, ये important Question है, फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए भी important Question है। अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, तीन चार बार बनाइएगा, आसानी से बन जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, जितना भी मैंने Question बताया है सभी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 25 नवंबर का weekly test के लिए भी और फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए भी। अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि फाइनल एग्जाम आप लोगों का होगा, उस समय भी मैं आप लोगों के लिए very very important question upload कर दूंगा, जिससे आपका काफ़ी अच्छा मार्क्स आ जाएगा। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।